हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? मैं AARIF AHMAD BABLU TOUR VLOGS में आपका इस्तकबाल करता हूं। उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे। आज हम जाने वाले हैं भरनी गांव, जहां पे सतनामी समाज का एक मेला लगता है जो कोटा रोड में पड़ता है। और ये मेला हर स-, हर साल दिसंबर माह में उन्नीस बीस और अट्ठारह उन्नीस बीस ये तीन दिन मेला लगता है। तो इसी का वीडियो हम आपको शेयर करने वाले हैं और ये बिल्कुल नया वीडियो है आपके लिए, आपके बिलासपुर का लोकल वीडियो है, तो आप इसको देखें और आपको काफ़ी मज़ा आना, आने वाला है। आइए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, ये बिलासपुर, हमारे बिलासपुर का बोर्ड है और ये जो रोड दिख रही है ये मंगला होते हुए उसलापुर होते हुए भरनी कैंप जाती है। भरनी में एक कैंप है आरपीएफ का और वहीं पे म-, भरनी गांव भी है जहां पे आपका सतनामी लोगों का मेला लगता है अट्ठारह उन्नीस बीस दिसंबर को। तो दिसंबर दो हज़ार बाईस चल रहा है, तो हम वहीं जाने वाले हैं। ये बीच में डेंटल कॉलेज पड़ता है, तो ये डेंटल कॉलेज हम पार कर रहे हैं और आगे हम जा कर के, अ, सीधे हाथ की तरफ मुड़ेंगे और, अ, लेफ़्ट साइड मतलब हमारे लेफ़्ट साइड से जाएंगे तो वो तखतपुर जाएगा और राइट साइड में सीधे हाथ की तरफ जब हम मुड़ेंगे तो एक कोटा रोड है। कोटा यहाँ से 22 किलोमीटर है। इस रोड में हम आगे जाते जाएंगे तो रोड से लगा हुआ राइट साइड में एक ग्राउंड है भरनी का, वहीं पे ये मेला लगता है। ये देखिए आप देख रहे हैं ये मेला लगा हुआ है, झूला है अलग अलग प्रकार का, और ये गांव के लोग जाते हुए दिख रहे हैं आपको। बहुत बड़ा मेला है भरनी में, काफ़ी बड़ा मेला लगता है। और हम ये मेन रोड में गोल्डन कानन रेस्टोरेंट है, इसके पास हमने ये खड़े होकर के शूट किया ताकि आपको बता पाएँ कि ये लैंडमार्क है। वो सीधे सामने में जो एक गेट बना हुआ वाइट कलर का दिख रहा है, आपको यहीं से जाना है मेले में। तो ये हम गेट के पास पहुंच गए हैं। अब इस गेट से हम एंट्री करेंगे। ये राइट साइड में जो रोड दिख रही है ये सीधे जाती है आपको बिलासपुर, और ये जो ये देखिए ये बिलासपुर जाती है, और ये लेफ़्ट साइड में जो रोड है ये आपका आ जाता है कोटा। तो ये ये गेट है। अब हम यहाँ से एंट्री करने वाले हैं। ये देखा हमने एंट्री कर दिया है, और यहाँ पे चूड़ी है, बैग है, अलग अलग दुकान है बैग की। और और आगे जाएंगे तो और सारी दुकानें हमें देखने के लिए मिलेंगी। ये देखिए एक होटल है, इस होटल में आपको बहुत सारे चीज़ देख रहे हैं खाने के लिए, मतलब नाश्ते वाली होटल है। और ये मंचूरियन है, इसका मसाला आपको दिख रहा है, टोमेटो सॉस है, ये कुर्सियाँ लगी हुई हैं। यहाँ पे गांव के लोग आते हैं, बैठते हैं और अच्छे स्वाद से अच्छा टेस्टी मंचूरियन खाते हैं। एग रोल भी मिलता है इनके यहाँ। शाम की तैयारी हो रही है, रात को ज़बरदस्त मेला लगता है, बहुत भीड़ रहती है। अभी दिन में मैंने शूट किया था। ये देखिए गाजर, शिमला मिर्च, टमाटर, प्याज सबका इन्होंने सलाद बना करके बहुत ज़बरदस्त तरीके से सजाया है। और ये देखिए चाउमीन रेडी है बनने के लिए, गांव वाले इंतज़ार में हैं, बहुत सारे बच्चे खा भी रहे हैं। और ये देखिए ये भेल है, भेल में टमाटर, प्याज, मूंगफली और मिक्सचर और मुर्रा बोलते हैं, ये सब आ, कितने बेहतरीन तरीके से सजाया हुआ है। आ, कोई यहाँ आए तो देखे और उसे खाने का मन ना करे, ऐसा हो ही नहीं सकता। वो इसकी सजावट देख के ही यहाँ ज़रूर रुके एक बार, क्योंकि ये बहुत ज़बरदस्त सजावट है। और ये देखिए मिठाई को किस तरीके से सजाया गया है दुकान में। अलग अलग प्रकार की मिठाइयाँ हैं, गुलाब जामुन है, जलेबा है, सफ़ेद रसगुल्ला है, और खाने के लिए कटोरियों में निकाल दिया गया है कि जो आए तो वो ले सकता है। और अलग अलग प्रकार की ये देखिए मिठाइयाँ सजा के रखे हैं। तीन दिन के मेले में काफ़ी अच्छा रहता है। ये देखिए ये मुर्रा आ गया है, मुर्रा है, और ये मुर्रा मूंगफली, और ये है चना। तो ये भुंजा चना है जो पीला पीला दिख रहा है आपको, और ये धान से मुर्रा निकालते हैं। तो इसमें मीठा मुर्रा भी आता है और एक सौंधा सौंधा लगता है, बहुत अच्छा लगता है, बहुत टेस्टी रहता है। ये देखिए ये चना है, बहुत सुंदर दिख रहा है। और ये देखिए बच्चों का झूला, बच्चों लोग काफ़ी आनंद से झूलते हैं इसमें। मिक्की माउस है। और ये देखिए गुलदस्ता बेचते हुए भाई बैठे हुए इंतज़ार में। और ये देखिए जलेबी तलती हुई एक बाई, जलेबा, जलेबी नहीं जलेबा है ये। और ये देखिए गरम गरम जलेबा निकल रहा है यहाँ पे। और ये आग है, लकड़ी की आग में इसे तला जाता है। काफ़ी टेस्टी लग रहा है देखने में। भाई को मैंने बोला कि मैं वीडियो बना रहा हूँ तो वो मुस्कुरा दिए ऐसे करके, वाह क्या मुस्कान है। और देखिए ये जलेबा गरम गरम बन रहा है, बस इसको तल के, बस तेल में तल करके और इसके जलेबे के रस में डिबाया जाएगा। और देखिए ये मंचूरियन बन रहा है, भाई ने इस तरीके से मंचूरियन को मिला दिया है, काफ़ी टेस्टी लग रहा है देखने में। आ, बहुत ज़बरदस्त तरीके से बना रहे हैं और कस्टमर इंतज़ार में है कि जल्द से जल्द बने और हम खाएं। ये देखिए क्या मंचूरियन बन रहा है। ये देखिए जलेबी छनाई है, ये बड़ा है, ये बड़ा छन रहा है, ये बड़ा बनता है। मूंग दाल, मूंग दाल का भी बनता है और उड़द दाल का भी। और ये देखिए दुकानें हैं मोजे की, और ये देखिए दुकानें हैं चादर की, कारपेट की, बहुत सारी दुकानें हैं यहाँ पे। कोई आए तो सामान भी ले सकता है और खाना भी खा सकता है। और भी, और देखिए बच्चों का झूला, ये बच्चों का झूला है भीम वाला, कार वाला, बहुत ज़बरदस्त रहता है। काफ़ी आनंद लेते हैं बच्चे इसमें जब झूलते हैं तो काफ़ी आनंद आता है उनको। ये देखिए हाथ से घुमाते हुए भाई साहब, और काफ़ी आनंद रहे ले रहे हैं बच्चे। ये देखिए जंपिंग यार्ड, बच्चों का जंपिंग यार्ड में बहुत मज़ा आता है। ये वाला झूला भी काफ़ी आकर्षक है, आप देख रहे हैं कितना आनंद ले रहे हैं बच्चे, बहुत मज़ा आ रहा है इनको। और ये देखिए सब लोग झूले के इंतज़ार में। और ये देखिए कुर्सी वाला झूला बच्चा घुमाता हुआ, और ये घोड़ा वाला झूला, बचपन में मैंने झूला था, बहुत आनंद आता है इसमें। ये कुर्सी वाला बहुत ज़बरदस्त झूला है, अलग अलग प्रकार के झूले हैं। आप यहाँ आएंगे तो अपने आप को रोक नहीं पाएंगे, इतनी इतना मनमोहक दृश्य रहता है यहाँ का। तो काफ़ी अच्छा दृश्य है, देख सकते हैं आप। ये देखिए कितना बेहतरीन झूला है, लोग झूल रहे हैं और खुशियाँ मना रहे हैं। आज हम बात करने वाले हैं मिक्की माउस वाले भाई से, तो हम उसका वीडियो देखेंगे, उनसे बात करेंगे। आइए चलते हैं।
ये झूले वाले भैया से हम मिल रहे हैं अभी। क्या नाम भैया आपका?
महेश ध्रुव।
महेश ध्रुव। कहाँ से हो आप?
बिलासपुर।
बिलासपुर से हो। तो यहाँ कितना दिन मेला लगता है?
तीन दिन।
तीन दिन। कौन कौन सा दिन लगता है, मतलब कितने तारीख से?
वही अट्ठारह तारीख।
अट्ठारह। अच्छा, आज उन्नीस तारीख है, मतलब बीस कल तक रहेगा यहाँ पे। अच्छा, कल के बाद फिर मतलब यहाँ मेला ख़त्म हो जाएगा ना? फिर जहाँ जहाँ मेला लगता है वहाँ वहाँ जाते हैं आप लोग?
ये झूले वाले भैया से हमने बात की, अब ये फालूदा का आइसक्रीम बीच में दिख गया तो हमने एक वीडियो बना लिया। और ये टोरा टोरा झूला है, इसमें कुर्सी जैसा लगा रहता है और टोरा टोरा झूला बोलते हैं इसको। हम जाते हुए ऐसे वीडियो बनाया है। ये इसका काउंटर है, यहाँ से टिकट लेके ये टोरा टोरा झूला में आप झूल सकते हैं। दिन का माहौल है इसलिए अभी कोई नहीं है। और ये देखिए ये ब्रेक डांस झूला, इसमें आप इसका टिकट काउंटर है, यहाँ से टिकट ले सकते हैं और ये ब्रेक डांस झूले में झूल सकते हैं। ये नाव वाला झूला है, नाव वाले झूले भाई झूले वाले भाई लोग इसको चला रहे हैं, काफ़ी आनंद मिल रहा है उनको। अभी कोई है नहीं लेकिन वो लोग झूला चला रहे हैं ताकि कोई ना कोई ज़रूर आएंगे। अभी दिन का समय है इसलिए सब खाली है, लेकिन रात के समय में काफ़ी भीड़ रहती है यहाँ पे। और ये देखिए हवाई झूला, इस झूले में बैठने से आपको बहुत आनंद आएगा, लेकिन यह है कि बहुत सारे लोगों को डर भी लगता है। बहुत ऊंचा झूला है, काफ़ी हैवी है और सबसे बेहतरीन झूला दिखता है और झूलने में भी काफ़ी मज़ा आता है। ये देखिए झूला आपको दिख रहा है यहाँ से, इस तरीके से इस झूले में झूलने में काफ़ी मज़ा आता है। ये देखिए इसका टिकट काउंटर है यहाँ पे, आप देख सकते हैं। ये देखिए ये सुपर ड्रैगन झूला है, इसका ट्रेन लाइन टाइप से बना हुआ है, सामने ड्रैगन जैसा मुंह है और बच्चे बड़े सब माँ बाप सब बच्चों के साथ अपने झूलते हैं। देखिए सुप, सुपर ड्रैगन ट्रेन के जैसे दिखता है, ट्रेन जैसे रहता है और इसमें लोग झूलते हैं, गोल गोल घूमते हैं। ये देखिए हमने फिर से दोबारा उसका शूट किया तो काफ़ी ज़बरदस्त दिख रहा है हवाई झूला। लोग आनंद लेते हुए हैं, मिकी माउस में भी बच्चे लोग आनंद ले रहे हैं और ड्रैगन झूले में बच्चे आनंद ले रहे हैं। ये देखिए इसका चालीस रुपये का टिकट है। और ये देखिए मैंने ऊपर चढ़ करके परमिशन लेके चढ़ा और ऐसे शूट कर लिया ताकि आपको दिखाते बने कि ड्रैगन झूला, सुपर ड्रैगन झूला कैसा रहता है। ये देखिए सुपर ड्रैगन झूला देख रहे हैं आप। सुपर ड्रैगन झूला का पूरा वो पटरी जैसा बना हुआ है, जैसे ट्रेन की पटरी रहती है। और ये देखिए बच्चों की नाव, पानी का बहुत ज़बरदस्त इंतजाम है और उसमें नाव है जिसमें बच्चे बोटिंग करते हैं। इस तरीके से बना दिया गया है, एकदम ऐसा लगता है जैसे कि आप तालाब में नाव चला रहे हों, बहुत ज़बरदस्त स्ट्रीमिंग कर रहे हों, उसी तरीके का लग रहा है। ऊपर से मैंने शूट किया, जंपिंग यार्ड दिख रहा है आपको बच्चों का, और ये बड़ा वाला हवाई झूला है, मिकी माउस है और गांव के लोग एक घूमते हुए झूलते हुए हैं। और ये देखिए बड़े वाले झूला अभी रुका हुआ है, बाकी सब झूला कोई कोई चल रहा है, कोई दिन में नहीं चल रहा है, लेकिन बहुत अच्छा लग रहा है, आनंदमयी दृश्य है। ये ब्रेक डांस झूला झूल घूम रहा है गोल गोल देखिए, और ये टोरा टोरा झूला भी घूम रहा है। बहुत आनंदमयी दृश्य है। यहाँ जब आप आएंगे तो अपने आप को रोक नहीं पाएंगे किसी भी चीज़ के लिए। देखिए ब्रेक डांस झूला बहुत ज़बरदस्त दिखता है। ये देखिए सुपरमैन टाइप का ये भाई साहब गोल गोल घूमते हुए बहुत ज़बरदस्त लगता है। जब आप इसको देखेंगे तो आपको काफ़ी आनंद आएगा। सच में जब आप यहाँ आएंगे ना तो अपने आप को रोक नहीं पाएंगे, इतना ज़बरदस्त झूला है। किसी न किसी झूले में आप अपने बच्चों के साथ और जिसके साथ भी आप आना चाहें आ सकते हैं, झूल सकते हैं। काफ़ी मनमोहक दृश्य है। देखिए टोरा टोरा झूला का हमने ऊपर चढ़ के वीडियो बनाया, हमें परमिशन मिला तो, और भाई साहब ने परमिशन दी। और देखिए लोग इंतज़ार में है कि और लोग आए तो हम झूलेंगे।
तो ये देखिए, ये चक्री हमको मिलती थी बचपन में, फिरंगी बोलते थे इसको। और ये देखिए, आप ऊपर देख सकते हैं गुब्बारा दिल वाला और पीला गुब्बारा उड़ता हुआ। इसे देखो तो बचपन की याद आ जाती है कि हमारे हाथ में भी ऐसे हवा में उड़ने वाला गुब्बारा रहता था। और ये देखिए, ये ज्वेलरी है कुछ जो अलग-अलग डिज़ाइन के हैं, मंगलसूत्र हैं, ये चूड़ियाँ हैं। इस तरीके से मार्केट में अलग-अलग प्रकार के बच्चे के खिलौने हैं। ये देखिए गन है और ये चप्पल जूते हैं, सैंडल है बच्चे लोगों के लिए, बड़े लोगों के लिए, सबके लिए है। और ये देखिए एक गेम है जिसमें लोग बहुत ही आनंद लेते हैं इस गेम का, जो रिंग से फंसाया जाता है, जिसमें कुछ साबुन, बिस्किट, चॉकलेट, पैसा ऐसा रहता है, तो कुछ पैसे में उसको फंसाया जाता है। मैगी है, तो इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये लोग बच्चे लोग खेल रहे हैं इसको, बड़े लोग खेल रहे हैं, आनंद ले रहे हैं इसका, लेकिन फंसा नहीं पा रहे। कोशिश कर रहे हैं बहुत, लेकिन फंसा नहीं पा रहे। देखिए दो बच्चे हैं, ये दोनों बच्चों में कंपटीशन हो रहा है। ये फंसाने की कोशिश किया, नहीं फंसा, ये दूसरा फंसाया, फिर भी नहीं फंसा। इसका एक दोस्त है, वो भी फंसाने की कोशिश कर रहा है, उसका भी नहीं फंसा। तो इस तरीके से आनंद आता है ये सब चीज़ खेलने में बचपन में। और ये देखिए जूते चप्पे की, चप्पल की दुकान है, ठंडी के आइटम है पूरा यहाँ पे। और ये देखिए बांसुरी है, ये ठंडी के जै-, जैकेट हैं, स्वेटर हैं, ये जैकेट हैं ठंडी के लिए, बहुत ज़बरदस्त लग रहा है। ये देखिए बस है, इस तरीके से बच्चों के खिलौने हैं, बांसुरी दिख रही है आपको। ये ज्वेलरी है, चांदी की ज्वेलरी पूरा लाइन से लगी हुई है। इसकी दुकानें राइट साइड और लेफ़्ट साइड बहुत सारी दुकानें हैं और इसमें काफ़ी कुछ ज्वेलरी अलग-अलग डिज़ाइन की है। लोग इसको पसंद करते हैं, यहाँ से ख़रीदते हैं, अपने घर लेके जाते हैं। ये देखिए बैग है। अब इस तरीके से हम अब अपना दिन का सफ़र पूरा करके वापस जाते हुए अपने घर। तो मेरे चैनल में अगर आप पहली बार आए हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। और मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो एक प्यारा सा कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताएं ताकि मैं मोटिवेट हूँ और आ-, आने वाले समय में आपके लिए अच्छी-अच्छी ऐसी वीडियो लेके आता रहूँ। बहुत बहुत शुक्रिया।